स्टूडेंट, अगर आप बिहार बेल्ट्रॉन का तैयारी कर रहे हैं तो बस ये वीडियो आपके लिए है। आज हम एमएस वर्ड का आप लोग को हम जो बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है या उस पर आधारित जो भी क्वेश्चंस है वो आपको हम आज बताने वाले हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से रिलेटेड। आज हम आपको टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन जो आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से ज्यादातर पूछा जाता है, इसी टाइप का क्वेश्चन ही है या बोल सकते हैं यही क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, है ना। फर्स्ट स्क्रीन पे आपको सामने एक क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट क्वेश्चन, जूम करके मैं दिखाता हूँ और आप लोग भी कमेंट सेक्शन में जरूर जवाब देंगे। किसी यहाँ पे लिखा हुआ किसी अक्षर मतलब किसी कैरेक्टर को सुपर स्क्रिप्ट बनाने का शॉर्टकट की क्या होता है। सुपर स्क्रिप्ट समझ रहे हैं ना, सुपर स्क्रिप्ट समझते हैं सबसे पहले होता क्या है। आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को खोलिए, चलिए हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को खोलकर आपको दिखा देते हैं। देखिए आप सुपर स्क्रिप्ट क्या होता है, तो देखिए यहाँ पे जैसे आप देखिए ये जो ऑप्शन है ना, इसको हम बोलते हैं सुपर स्क्रिप्ट। ये जो दिख रहा है ना आपको, ये वाला ऑप्शन क्या कहलाता है स्टूडेंट, सुपर स्क्रिप्ट कहलाता है। तो सुपर स्क्रिप्ट का सर काम क्या होता है, तो थोड़ा सा हम साइज बड़ा कर लेते हैं, उसके बाद हम बताते हैं कि इसका साइज काम काम जैसे सर मान लीजिए यहाँ पे आपको लिखना है, मान लेते हैं टेंथ लिखना, तो टेंथ में जब टी एच रहता ना टॉप में जाता। ये देखिए आप इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे ये देखिए इस, ये देखो यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ना टेंथ में टी एच जो है यहाँ, ये देखिए क्लिक कर देंगे ये तो ऊपर चला जाएगा। ये कौन सा ऑप्शन है स्टूडेंट यहाँ पे, इसके मदद से हम ऊपर ले जा सकते हैं, ठीक है। इसका नाम क्या है, सुपर स्क्रिप्ट। सुपर स्क्रिप्ट से क्या होता है, ऊपर चला जाता है। इसका सर शॉर्टकट की क्या है, जैसे आप लोग को मान लेते हैं लिखना होगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखना है ना, यहाँ पे ऐसे तो A plus B into two पड़ जाएंगे। इसको सेलेक्ट करिए, इसका शॉर्टकट की के मदद से करना चाहते हैं तो control equal control shift equal to कर देंगे, कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस है ना, प्लस बोल सकते हो है ना, control plus shift plus plus कर देंगे तो आपको क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा। बात समझ में आ रहा है ना, ये कंट्रोल के साथ। तो यहाँ पे क्या बोला है कि शॉर्टकट की क्या है, तो बताइए इसका शॉर्टकट की क्या होता है। सुपर का हम क्या दबाए, कंट्रोल प्लस यहाँ पे इक्वल टू, ये जो देते है ना, हम बोले हालांकि control shift plus equal to, तो इक्वल टू नीचे रहता तो बिना शिफ्ट का इक्वल टू दबता नहीं है, तो यहाँ पे कंट्रोल इक्वल टू सही आंसर होगा। चलिए हम यहाँ पे आपको हटाकर दिखाते हैं, यहाँ पे ये मेरा क्वेश्चन यहाँ पे रखे हैं, ये देखिए आप, ये आपका सही आंसर हो गया यहाँ पे ना, ठीक है। तो आप बोल सकते हैं सी द राइट आंसर. अगर ये क्वेश्चन आपका सही हुआ होगा तो एक नंबर आपका बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि यहाँ पे एमएस वर्ड क्या लिखा हुआ है, एमएस वर्ड में किसी डॉक्यूमेंट को सेव करने का कितने तरीके हैं। देखिए यहाँ पे ये नहीं बोल रहा है कि सेव कैसे होगा, ये बोल रहा है सेव करने का कितना तरीका है।
ठीक है ना। देखिए आज के डेट में कंप्यूटर का भी जो क्वेश्चन है तो थोड़ा सा घुमा के देता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा। बताइए सेव करने का एमएस वर्ड में कितने सारे तरीके हैं जो सेव कर सकते हैं आप। तो जनरली स्टूडेंट तीन तरीके से आप सेव कर सकते हैं। पहला तो फाइल मेनू में जाके सेव कर सकते हैं, दूसरा हम कंट्रोल एस के मदद से भी सेव कर सकते हैं, और तीसरा होता है स्टूडेंट यहाँ पे F twelve, F twelve save as के मदद से भी सेव कर सकते हैं। तो जनरली तीन तरीके से हम सेव कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ पे three is the right answer हो जाएगा। हम तीनों तरीका आप लोग को यहाँ पे बता दिए। तो अगर तीन, अगर आपका ए वाला मारे होंगे तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आप लोग टोटल ट्वेंटी में कितना क्वेश्चन सही कर पाए, ठीक है ना। अब यहाँ चलते हैं दूसरा क्वेश्चन तो हो गया, अब तीसरा क्वेश्चन में यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन क्या बोला आप, इनमें से किस फीचर का उपयोग टेक्स्ट को बिना फॉर्मेटिंग के साथ, क्या बोला है, इसमें से ये जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से है ना, किस है ना लिखा हुआ किस फीचर्स का उपयोग टेक्स्ट को बिना फॉर्मेटिंग के साथ, बिना फॉर्मेटिंग से एक साथ क्या कर सकते हैं, पेस्ट करने के लिए किया जाता है। बिना, मान लीजिए कि आप चाहते हैं कि फिर से हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, यहाँ पे क्या बोल रहा है, इनमें से किस फीचर्स का उपयोग टेक्स्ट को बिना फॉर्मेटिंग के साथ पेस्ट करने के लिए किया जाता है। मतलब हम चाहते हैं कि मेरा कोई डेटा है या कोई टेक्स्ट है, जब हम पेस्ट करें तो उसका डेकोरेशन नहीं आए, तो हम इसमें क्या यूज करें बताइए। तो यहाँ पे जो है ना क्या यूज करेंगे आप बता दीजिए यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आप जरूर जवाब दीजिएगा। तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा है ना, पेस्ट स्पेशल हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे, पेस्ट स्पेशल हो जाएगा। पेस्ट स्पेशल कहीं है क्या, देखिए आप, पेस्ट स्पेशल फर्स्ट नंबर, आप एमएस वर्ड पढ़े होंगे, ये एक्सेल में भी फीचर्स, ये जो ऑप्शन है ना एक्सेल में भी पेस्ट स्पेशल के मदद से उसमें कई सारे ऑप्शन देता है। जैसे आप चाहते हैं कि कोई बोल्ड किया हुआ डेटा है, आप चाहते हैं नहीं वो बोल्ड नहीं आए, सिंपल ही आ जाए, ठीक है ना। तो फॉर्मेटिंग के साथ अगर पेस्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं, विदाउट फॉर्मेटिंग के साथ पेस्ट करने के लिए यूज किया जा सकता है। वहां पे देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे फिर से आपको पढ़ के पढ़ता है, इनमें से किस फीचर्स का उपयोग टेक्स्ट को, है ना, इनमें से किस फीचर है ना, किसका यूज, किस फीचर्स का टेक्स्ट को बिना फॉर्मेटिंग के साथ पेस्ट करने के लिए यूज किया जाता है, है ना। टेक्स्ट को बिना फॉर्मेटिंग मतलब विदाउट फॉर्मेटिंग, जैसे हम चाहते हैं कोई डेकोरेट किया हुआ उसको पेस्ट करें तो फॉर्मेट ना हो, तो इसके लिए चलिए हम देखिए हम आपको बताते हैं, ठीक है। इसको उसके बाद समझ में और भी अच्छे से आ जाएगा। जैसे आप लिखते हैं Nexgen Computer मोका, है ना, यहाँ पे लेते हैं, ठीक है ना, इतना ही लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ बोल्ड कर दिए, मान लिया हम इटैलिक कर दिए, यहाँ से कलर भी कर देते हैं आप। अब यहाँ पे कंट्रोल, यहाँ पे देखिए यहाँ पे यहाँ पे क्या करते हैं, इसमें कॉपी कर लिए, और जब कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट स्पेशल करिएगा ना, तो यहाँ पे देखिए पेस्ट स्पेशल ऑप्शन है, और पेस्ट स्पेशल में जब जाइएगा तो यहाँ पे कर्सर, जहाँ पे आप चाहते हैं कर्सर, यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ, पेस्ट फॉर्मेटेड टेक्स्ट, है ना, यहाँ पे देखिए आप सिंपल आपका पेस्ट हो जाएगा। तो आप कॉपी कर लीजिए, फिर से इसमें जाते हैं और यहाँ पे पेस्ट स्पेशल में चले जाते हैं, ठीक है, और पेस्ट स्पेशल में जाते हैं और यहाँ पे लेते हैं, ये देखिए आप फॉर्मेट टेक्स्ट यूनिफॉर्म, है ना, uniformatted text, unformatted text, okay कर देंगे। ये सिंपल जाके देखिए अभी ये कॉपी की है, लेकिन पेस्ट कैसा हुआ, सिंपल। तो वही बोला कि इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो हम मान लीजिए कि कोई टेक्स्ट लिखे और बिना टेक्स्ट को फॉर्मेट किए हुए वो पेस्ट कर सकते। तो यहाँ पे paste special is the right answer. अगर ये एक्सेल में भी रहता तब भी यही आंसर होगा, क्योंकि एक्सेल में भी यही फीचर्स है। चलिए उम्मीद है कि इतना डिटेल से जब बता रहे हैं तो आप लोग समझ पा रहे हो। ये देखिए आप पे ये आपका आंसर सही है, ठीक है। हम क्वेश्चंस को यहाँ पे बस आप लोग को रिमूव करके रख दिए। यहाँ पे लिखा हुआ है थिसॉरस विंडो को खोलने की शॉर्टकट की क्या होती है, बताइएगा स्टूडेंट। थिसॉरस एक ऑप्शन है जो रिव्यू मेनू में मिलता है, हम आपको बताएंगे अभी, आप जवाब दीजिए, कमेंट में जरूर जवाब दीजिएगा, आपका कमेंट सेक्शन में हम वेट करेंगे। थिसॉरस विंडो को खोलने का शॉर्टकट, ये नहीं पूछा कौन सा मेनू में, हम इसलिए बता दिए रिव्यू मेनू में। देखिए आप थिसॉरस ऑप्शन देखो, यहाँ पे सबसे पहले एमएस वर्ड में चलते हैं। ये देखिए इसका काम क्या होता है, to suggest the similar meaning to the word you have selected. मतलब जो वर्ड आप सेलेक्ट करेंगे उसका सिमिलर मीनिंग को फाइंड करने के लिए यूज किया जाता है, है ना। इसमें रिव्यू टैब में चले गए, देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन है रिव्यू। अगर आप रिव्यू टैब में जाते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा थिसॉरस। इसका जो शॉर्टकट की होता है shift plus F N F seven होता है। क्या होता है स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिए कर्सर अगर रखेंगे ना वहां पे बगल में दिखाएगा, हो सके आपका मोबाइल में दिख नहीं रहा होगा, लेकिन वहां पे शिफ्ट प्लस एफ सेवन इसका शॉर्टकट की दिखा भी रहा है। तो यहाँ पे शिफ्ट एफ सेवन क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये देखिए कितना नंबर, सी नंबर। तो आप जवाब दीजिएगा कि आप लोग कितना क्वेश्चन सही सही लास्ट में आपने किया, ठीक है ना। चलिए उसके बाद क्या है स्टूडेंट, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है, हाँ क्या लिखा हुआ स्टूडेंट यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन।
इनमें से ये देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फाइव नंबर इसको समझिएगा। इनमें से किस ऑप्शंस का उपयोग एक समान लेटर को अलग अलग लोगों को भेजने के लिए किया जाता है? तो किस ऑप्शंस का, मान लीजिए कोई सामान लेटर, कोई एक जनरल लेटर है, उसको अलग अलग लोगों को भेजने के लिए इस, इसमें से कौन सा ऑप्शन था? तो पहला ऑप्शन का नाम है मैक्रो, दूसरा ऑप्शन का नाम है टेम्पलेट, तीसरा ऑप्शन का नाम है मेल मर्ज और चौथा ऑप्शन का नाम है ऑटो करेक्ट। ठीक है ना, फिर से जवाब दे रहे हैं यहाँ पे। पहला ऑप्शन क्या है? मैक्रोज, टेम्पलेट, मेल मर्ज और ऑटो सेंड। एक बार और हम आप लोग को क्वेश्चन पढ़ के समझाते हैं। क्या बोला, इनमें से किस ऑप्शंस का उपयोग, मतलब जो दिया गया उसमें से किस ऑप्शंस का उपयोग एक समान लेटर को, मतलब जनरल लेटर को अलग अलग लोगों को भेजने के लिए किया जाता है, है ना, अलग अलग लोगों को किस ऑप्शंस का यूज। तो आपके अनुसार क्या होना चाहिए? चलिए मेरे अनुसार तो यहाँ पे मेल मर्ज है, इसको हम हटाते हैं और दिखाते हैं। ये देखो मेल मर्ज, मेल मर्ज एक ऐसा ऑप्शन है, ठीक है, ये मेलिंग टैब में रहता है। एमएस वर्ड को हम खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। यहाँ पे जाएंगे, ये देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन है ना, स्टार्ट मेल मर्ज। इसके मदद से आप बहुत सारे, है ना, लोगों के पास एट ए टाइम में लेटर को आप भेज सकते हैं, सेंड कर सकते हैं। I hope समझ पा रहे हो, ठीक है ना। मेरा काम है बच्चे समझाना और आपको काम है ढंग से समझना, ठीक है ना, तभी आपका एग्जाम क्लियर हो पाएगा। एमएस वर्ड 2007 में क्या बोल रहा है, एमएस वर्ड 2007 में डॉक्यूमेंट फाइल का एक्सटेंशन होता है। एमएस वर्ड में अगर कोई काम कर रहे हैं तो जो फाइल बनाते हैं उसका एक्सटेंशन क्या होता है, उसका निक नेम क्या होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, डॉट, यहाँ पे देखो ये डी ओ सी एक्स, क्या होता है, D O C X. Office seven के जगह पे अगर ऑफिस टेन भी रहता ना तब भी D O X, D O C X होता, थर्टीन भी रहता, मतलब ऑफिस सेवन के बाद जितने भी वर्जन है उसमें डी ओ सी एक्स होता। अगर ऑफिस सेवन से पहले तो यहाँ पे डी ओ सी हो जाता, सी नंबर सही हो जाता। अगर 2003 पूछता या 2000 वाला ऑफिस पूछता तब डी ओ सी हो जाता। I hope समझ पा रहे हैं, ठीक है। चलिए अगर आप इसमें डी नंबर लगाएंगे तो सही होगा। ये देखिए सही है ना यहाँ पे। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोला, इसको जवाब देते हैं। क्या बोला कि एमएस वर्ड में, है ना, एमएस वर्ड के किस व्यू में बैकग्राउंड कलर इफेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है शैडो होते हैं। फिर से इसको क्वेश्चन पढ़िए, इसको समझते हैं आप। तो जब तक क्वेश्चंस को आप ढंग से पढ़ेंगे नहीं तब तक आपको नहीं समझ में आएगा। एमएस वर्ड के किस व्यू में, एमएस वर्ड के किस व्यू में बैकग्राउंड कलर और इफेक्ट शैडो, है ना, इफेक्ट तो होते हैं, बैकग्राउंड कलर और इफेक्ट शो होते हैं किस व्यू में, तो आप जवाब दीजिएगा स्टूडेंट यहाँ पे।
आपको हम बता देते हैं किस व्यू में आपको शो होता है स्टूडेंट, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा हो पहला web layout view, print layout view, reading view और प्रिंट प्रीव्यू। इफेक्ट वगैरह, बैकग्राउंड कलर वगैरह कौन सा ऑप्शन शो करता है स्टूडेंट। तो यहाँ पे आपका सही आंसर होना चाहिए प्रिंट लेआउट व्यू। ये देख लेते हैं यहाँ पे, ये देखिए print sorry print preview view, ये मेरा भी आंसर गलत हो गया है ना, ये प्रिंट प्रीव्यू भी होता है, ठीक है, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन देखते हैं, ये आपका सही आंसर प्रिंट प्रीव्यू ही होता है, ठीक है ना, वहां पे शो होता है स्टूडेंट। नेक्स्ट ऑप्शन F12 की का उपयोग किए है ना, किस लिए किया जाता है? कीबोर्ड से F12 MS Word में किसका यूज किया जाता है? सेव एज डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए। एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है कि ये आपका होगा, ठीक है ना। सेव एज डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए F12 options का यूज किया जाता है, ठीक है। तो आप समझ पाए होंगे स्टूडेंट, F12 options का यूज क्यों करते हैं, सेव एज को, ठीक है ना, है ना, खोलने के लिए इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्या है यहाँ पे समझते हैं, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप आर क्या है? पोर्ट्रेट और लैंडस्केप क्या स्टूडेंट, आप जवाब दीजिएगा, आपका कमेंट सेक्शन में मैं वेट कर रहा हूं, उसके बाद मैं बताऊंगा। चलिए अब मैं बताता हूं क्या होगा ऐसे के सही आंसर यहाँ पे पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप आर क्या है, क्या पेज ओरिएंटेशन है, क्या पेज साइज है, पेपर साइज है, क्या पेज लेआउट है, क्या पेज मार्जिन है। चलिए जवाब दीजिए, इसका सही आंसर जो होगा ये हो जाएगा कौन सा स्टूडेंट, पेज ओरिएंटेशन। चलिए हम इसको हटा कर दिखा देते हैं आपको इसका सही आंसर। हाँ देखिए यहाँ पे दिखा रहा ना कि page orientation is the right answer. अगर ये ए नंबर आप अगर मारे हैं तो आपका सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है spelling check, very very important, सारे एग्जाम में आता है लगभग लगभग। स्पेलिंग चेक करने की शॉर्टकट की क्या हो, क्या है? इसका आंख बंद करके मार सकते हैं अगर आप पढ़े होंगे एमएस वर्ड को बहुत अच्छे से। स्पेलिंग चेक करने का जो शॉर्टकट की होता है F7। चलिए हम इसको हटा के देख लेते हैं यहाँ पे, ये देखिए F7 मतलब C is the right answer. बात समझ में आ रहा ना, सी आपका सही आंसर है स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला यहाँ पे, इनमें किस ऑप्शंस का उपयोग, क्या लिखा हुआ, इनमें किस ऑप्शंस का उपयोग टेक्स्ट को मूव करने के लिए किया जाता है, बताइए, समाप्त जवाब दीजिएगा स्टूडेंट। इनमें किस ऑप्शंस का उपयोग टेक्स्ट को मूव करने के लिए किया जाता है? किस ऑप्शंस का उपयोग? देखिए यहाँ पे क्या बोला, फिर से इसको क्वेश्चन को पढ़ते हैं और समझते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है। इनमें से किस ऑप्शंस का उपयोग टेक्स्ट को मूव करने, मूव मतलब समझ में आ रहा ना, यहाँ से उठाकर वहाँ रखना, दैट इज कॉल्ड मूव। तो यहाँ पे जवाब मूव कॉपी पेस्ट नहीं, कॉपी करेंगे तो वहाँ भी रहेगा और पेस्ट करेंगे वहाँ भी रहेगा, तो कट पेस्ट, हाँ यही होगा, बी नंबर होगा सही। इसको हम हटा के देख लेते हैं, ये देखिए कट एंड पेस्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन काफी ज्यादा एग्जाम में पूछे जाता है, इसे मेक इट पॉइंट, बात समझ में, इसे गांठ बाँध लीजिए। नेक्स्ट, यहाँ पे ट्वेल्व नंबर क्या है क्वेश्चन, ट्वेल्व नंबर क्या होता है अगर आपको बताना चाह रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे सवाल जवाब दीजिए। यहाँ पे लिखा हुआ पहले से सेव किए हुए डॉक्यूमेंट की लोकेशन को बदलने के लिए किस ऑप्शंस का उपयोग किया जाएगा, किया जाता है। देखिए यहाँ पे पहले से कोई फाइल आप सेव किए हुए हैं और उसका आप लोकेशन बदलना चाहते हैं। लोकेशन मतलब जिस, जैसे मान लो आप डॉक्यूमेंट में सेव किए हैं, उसको आप चाहते हैं कि सर मैं हम एम एस वर्ड के मान लो डेस्कटॉप में सेव करना चाहते हैं, अपना पेन ड्राइव में सेव करना चाहते हैं, तो किस ऑप्शन का हेल्प लें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर होगा save as, hundred ten percent sure. चलिए हम हटा के देख लेते हैं फिर भी, ये देखिए सही है ना यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोल रहा है, देखिए आप thirteen number question, control plus E का उपयोग किस लिए किया जाता है? कंट्रोल प्लस ई, तो यहाँ पे कंट्रोल ई से क्या होता है, आप जवाब जरूर दीजिएगा स्टूडेंट। यहाँ पे पहला है reopen the last close document, insert hyperlink, no no no, insert bullet and numbering, जवाब दीजिए बच्चे, no no no, centre align the selected paragraph, yes D is the right answer. ये आपका आंसर क्या होगा, सही होगा स्टूडेंट, है ना। चलिए इसको भी हटा के देख लेते हैं, कंफर्म हो जाते हैं। हाँ डी, आप हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए कि ज्यादातर जितने भी क्वेश्चंस आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाएँगे आज का सेशन से बहुत ज्यादा कवर होने वाला है। प्लीज इसे आप ध्यान दीजिए, हो सके कॉपी में नोट डाउन करिए और अपने से जब हम तक हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तब तक आप पढ़ के पॉज करके ठीक जरूर करिए ताकि आपको पता चले कि आपने कितना क्वेश्चंस किया। देखो बच्चे, हम जो कंटेंट देते हैं ना वो जेन्युइन देते हैं। प्लीज इस वीडियो को आप शेयर करिए, लाइक करिए और बेल आइकन प्रेस करिए, क्योंकि देखिए थोड़ा मोटिवेशन हमें भी चाहिए।
आप लोग को अगर कंटेंट दे रहे हैं तो थोड़ा मोटिवेशन हमें भी चाहिए ताकि ये दूर दूर तक सभी जरूरतमंद के पास वीडियो पहुंच पाए स्टूडेंट। मैं इसलिए ही वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है ना। तो इस चीज को समझिएगा कि प्लीज आप लोग इस सेशन को जरूर शेयर करेंगे, उम्मीद है आप लोग पे भरोसा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्या बोला है, फॉर्मेट पेंटर टूल को एक से अधिक बार यूज कर कैसे करेंगे। फॉर्मेट पेंटर जो है उसको एक से अधिक बार कैसे यूज करेंगे। चलिए आप जवाब जरूर दीजिएगा, मैं कमेंट सेक्शन में वेट कर रहा हूं स्टूडेंट। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यहाँ पे क्या क्या जवाब है इसको समझा देते हैं चारों ऑप्शन। पहला यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है lock format painter, no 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 no, format painter no, हाँ देखो फॉर्मेट पेंटर आइकन पर डबल क्लिक करें, फॉर्मेट पर है ना पेंटर आइकन पर क्लिक करें, ये सही आंसर होगा। ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि अगर फॉर्मेट पेंटर एक ऑप्शन उस पर डबल क्लिक करेंगे तो एक से ज्यादा बार अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्मेट पेंटर कॉपी करता क्या है इसको समझिए, फॉर्मेट को कॉपी कर, स्टाइल को कॉपी कर, copy formatting from one place and apply it to another place, मतलब फॉर्मेट को कॉपी करके किसी दूसरे प्लेस में उसी फॉर्मेट को क्या करता है, पेस्ट करता है। बात समझ में आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो समझ में आ गया होगा स्टूडेंट यहाँ पे। इसको हम आपको प्रैक्टिकली समझा देते हैं तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। जैसे देखिए यहाँ पे हम आपको बताते हैं Nexgen Computer ये लिखा हुआ और ये भी Nexgen Computer, यहाँ पे मान लो कुछ भी हम अपना नाम लिख देते हैं, प्रदीप सर मैं ले लेता हूँ, ठीक है, आप लोग के लिए मैं समझ लो सर ही हूँ या नहीं तो नहीं बोल सकते हो, नहीं तो प्रदीप भी बोलो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे देखो इसमें क्लिक कर दिए, कर्सर यहाँ पे कर्सर ऊपर में क्लिक कर दिए और यहाँ पे ठीक है होम टैब में जाएंगे, ये देखो फॉर्मेट पेंटर, एक क्वेश्चन भी आ सकता है फॉर्मेट पेंटर कहाँ रहता है, तो होम टैब में रहता है। किस ग्रुप में रहता है, तो क्लिपबोर्ड ग्रुप में रहता है, ठीक है। चलिए अब ये तो हो गया, इसमें कर्सर रख दिए और यहाँ पे देखिए और इस पे डबल क्लिक करेंगे तो एक जगह हम अप्लाई कर दिए और कोई और जगह भी अप्लाई करना रहेगा ना तो कर सकते। देखो ये, ये सिंबल जो बना हुआ है ब्रश वाला सिंबल, ये देखिए, तो वो सिंबल का वही काम ही है कि एक जगह और रहेगा तो अप्लाई कर सकते। बात समझ, एक जगह हम और करके दिखा सकते। बात समझ में, चलो अब समझ में आ गया होगा आप लोग को, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फिफ्टीन नंबर।
देखिए आप क्या लिखा हो फिफ्टीन नंबर, निम्न में से कौन सा ऑप्शन मार्जिन बदलने के लिए उपयोग किया जाता है? बताइए, इसमें से चार ऑप्शन है, तो मार्जिन को बदलने के लिए कौन सा ऑप्शन का उपयोग किया जाता है? हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं यहाँ पे। देखिए यहाँ पे निम्न में से कौन सा ऑप्शन मार्जिन बदलने के लिए उपयोग किया जाता है? तो फॉर्मेटिंग टूल बार, ठीक है ना, उसके बाद है पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स, ठीक है, फिर स्टैंडर्ड टूल बार, और नेक्स्ट क्या है, हेडर एंड फुटर। तो कौन सा ऑप्शन मार्जिन बदलने के लिए यूज किया जाता है स्टूडेंट? आपको आप जरूर जवाब दीजिए, बहुत इजी क्वेश्चन है स्टूडेंट, है ना। यहाँ पे देखिए पेज सेटअप ऑप्शंस के मदद से आप बदल सकते हैं, आपको हम दिखाते हैं प्रैक्टिकल कर। अगर हमको मान लो इसमें देखो, हम यहाँ पे पेज का मार्जिन इसको हम बदलना चाहते हैं, देखिए हम आपको समझा देते हैं, लिख देंगे कंटेंट ना, थोड़ा सा पता चलता है आपको कौन मार्जिन है नहीं है। तो ये आपको पता है, ये जो मार्जिन छूटा हुआ भाग है, ये टॉप से, राइट से और लेफ्ट से, ये सब इधर से, तो ये आपका क्या कहलाता है, मार्जिन कहलाता है, ठीक है। तो मार्जिन ये आपका है, ये है टॉप से, लेफ्ट से है, राइट से है, तो ये कहाँ ऑप्शन शो करता है? तो पेज लेआउट मेनू में जाइएगा ना, तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ, पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स। ये देखो पेज सेटअप पे डायलॉग बॉक्स है ना, इसी में हम पेज का मार्जिन को सेटिंग कर सकते हैं। प्लीज इस तरीके से आपको हम समझा रहे हैं, जरूर आप मेरे वीडियो पे नए हैं तो जरूर आप सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि इस तरीके से आपको वीडियो मिलते रहे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एमएस वर्ड में डिफॉल्ट फॉन्ट पेज आकार सेट रहता है। देखिए एमएस वर्ड को जब खोलते हैं तो आपको डिफॉल्ट कौन सा पेज का आकार, मतलब कौन सा पेज का साइज रहता है स्टूडेंट, आप जरूर जवाब दीजिएगा। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन का, तो बाय डिफॉल्ट आपका जो पेपर सेलेक्ट रहता है ना, ये रहता है लेटर पेपर। सर कैसे दिखा सकते हैं? यस, मैं दिखा भी सकता हूँ। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को खोलिए, अभी देखो माइक्रोसॉफ्ट कंट्रोल एन से भी नया पेज खोल लेते हैं, और देखो पेज लेआउट में जाएंगे और साइज में जाएंगे। देखो बाय डिफॉल्ट कौन सा साइज है, तो देखो यहाँ इसमें जो है आपका, देखो यहाँ पे गलत आंसर हो गया है ना, हम आपको गलत नहीं पढ़ाएंगे। इसमें आपका सही आंसर क्या है, ये आपका ए फोर है। बात समझ में आ रहा है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए फोर हो जाएगा। लेकिन ऐसा पता नहीं कोई दूसरे में एक वर्जन और है, मैं उसमें दिख लेता हूं।
हो सके अगर दूसरा वर्जन में दूसरा चेंज रहेगा तो देख लेते हैं। हम इसको ये ऑफिस लेटेस्ट एकदम है, लेआउट में जाओ और डिजाइन में पेज साइज में क्लिक कर दो, यहाँ पे साइज में क्लिक करो। By default student A four size ही होता है। बाय डिफॉल्ट कौन सा साइज होता है? ए फोर। लेकिन ऑफिस सेवन में हमको लगता है, एक बार जरूर देख लीजिएगा, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है। मेरे पास ऑफिस टेन है और ऑफिस नाइन ए ट्वेंटी वन है, एक बार ऑफिस सेवन में देख लीजिए प्लीज आप लोग, है ना। तो ऐसे नहीं तो हम कमेंट सेक्शन में पिन कर देंगे, बात समझ में आ रहा ना। तो ये आप याद रखिए कि ए फोर साइज ही होता है। क्या होता है स्टूडेंट? ए फोर साइज होता है, ठीक है, ये ए फोर साइज होता है, ये वाला सही आंसर होगा, ठीक है। लेकिन इसमें पता है क्या होगा, यहाँ पे लेटर ही होगा, ठीक है ना। इसको जरूर सोलह नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। लेकिन देखिए एक चीज समझ समझा देते हैं आप लोग, एमएस वर्ड में डिफॉल्ट पेज साइज कौन सा होता है? तो पेज का साइज लेटर दिया हुआ, लेकिन ऑफिस सेवन में लेटर होगा, ऑफिस टेन में ए फोर होगा, ऑफिस थर्टीन में भी ए फोर होगा, ऑफिस सिक्सटीन में भी, मतलब टेन के बाद वाले जो वर्जन है उसमें है ना आपको क्या होगा, A four size by default, बाद बाकी पुराने वर्जन में लेटर देता है, ठीक है। इसको याद ऐसे रखें, ठीक है ना। अच्छा नेक्स्ट सेवनटीन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखिए जवाब दीजिए। इनमें से किस व्यू में हेडर एंड फुटर दिखाई देता है? क्या बोला है, किस व्यू में हेडर एंड फुटर व्यू दिखाई देता है स्टूडेंट? सत्रह नंबर का आप जरूर जवाब दीजिएगा, तो आपका इसका सही आंसर का वेट रहेगा। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? नॉर्मल व्यू, ना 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 ना। पेज लेआउट व्यू, नहीं नहीं नहीं, पेज लेआउट व्यू तो होता ही नहीं है। प्रिंट लेआउट व्यू, यस। किस व्यू में हेडर एंड फुटर दिखाई देता है? तो सेवनटीन का जो आंसर होगा आपका प्रिंट, इसको हम हटा के भी दिखा देते हैं, देखिए प्रिंट लेआउट भी यहाँ पे सही आंसर हम लिख के रखें, ठीक है। हम चाहते हैं कि कभी-कभी मे भी हमसे भी गलत होगा, इसलिए हम इसको लिख कर रख दिए, ठीक है। ऐसे हंड्रेड टेन परसेंट रहिए, आपको गलत नहीं होगा हमसे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ क्या है, इनमें से किस ऑप्शंस का है की हेल्प से स्पेलिंग एंड स्पेलिंग मिस्टेक को सही किया जा सकता है? किसके ऑप्शन की मदद से स्टूडेंट? ठीक है, यहाँ पे ना लिखा हुआ है कि इनमें से किस ऑप्शंस की मदद से, मतलब हेल्प से स्पेलिंग मिस्टेक को सही किया जा सकता है। आप सही जवाब दीजिएगा स्टूडेंट, किस मदद, किस ऑप्शन की मदद से आप? तो इसका सही जवाब होगा ऑटो करेक्ट। क्या होता है? Auto correct. फोन में नहीं देखते हैं कोई भी चीज अगर आप टाइप करते रहते हैं तो ऑटोमेटिक करेक्ट ले। कोई बोला कि इस इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो स्पेलिंग मिस्टेक को सही कर सकता है, तो ऑटो करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट 19 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या 19 नंबर क्वेश्चन है, इसको हम दिखा ही देते हैं, इसको तसल्ली मिल जाएगा, ऑटो करेक्ट, ठीक है। 19 नंबर क्वेश्चन क्या है कि आप एमएस वर्ड में चार्ट ऑप्शंस किस मेनू, है ना, इंसर्ट चार्ट ऑप्शंस किस मेनू से इंसर्ट कर सकते हैं। एमएस वर्ड में चार्ट ऑप्शन किस मेनू से? इंसर्ट मेनू से होगा और किससे होगा? हैंड्रेड टेन परसेंट सही है, तो जवाब हटा के दिखा देते हैं, तो आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट 20 नंबर क्वेश्चन चलते हैं, फाइनल। आप जवाब जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं वेट कर रहा हूं सबका कमेंट सेक्शन। आज अगर आज 10 साल के बाद भी ये वीडियो देख रहे हैं ना, जरूर आप जवाब दीजिएगा। यहाँ पे क्या है, 20 नंबर क्वेश्चन, डैश को डॉक्यूमेंट के अंत में इंसर्ट किया जाता है। बताइए स्टूडेंट, डैश को डॉक्यूमेंट के अंत में इंसर्ट किया जाता है, डॉक्यूमेंट के इंसर्ट लास्ट में इंसर्ट कौन किया जाता है? तो यहाँ पे इसका सही जवाब होगा स्टूडेंट, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट के लास्ट में अंत में इंसर्ट किया जाता है, तो यहाँ पे सही जवाब आप जवाब, जवाब दीजिए स्टूडेंट। यहाँ पे फुट नोट होता है, क्या होता है? फुट नोट, डॉक्यूमेंट के, है ना, अंत में इंसर्ट किया जाता है, डॉक्यूमेंट के अंत में इंसर्ट किया जाता है foot note. Foot note reference menu में प्रोवाइड होता है स्टूडेंट, ठीक है, क्लियर है, इस चीज को ऑलरेडी मैं बता चुका हूं, ठीक है, तो यहां तक समझ में आ गया। आई होप ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और अभी तक लाइक नहीं किए तो लाइक करिए और बेल आइकन जरूर क्लिक करिए ताकि मेरा न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाए। थैंक यू तहे दिल से।